Hello everyone, welcome to Magnet Brains. मैं राहुल गौतम, आपका Accountancy एजुकेटर, आज लेके आया हूं आपके लिए Class 11th Accountancy से सिंगल एंट्री से क्वेश्चन नंबर 1 2 3, illustration number 1 2 3 कराने वाला हूं, सिंगल एंट्री से कराने वाला हूं। जिन्होंने प्रीवियस वीडियो नहीं देखा वो जरूर से प्रीवियस वीडियो देख के आएंगे, जहां पे मैंने कॉन्सेप्ट एक्सप्लेन किया हुआ है कि single entry system क्या होता है और किस तरीके से हम यहां पे प्रॉफिट एंड लॉस को डिटरमाइन करते हैं। आपको मालूम है कि Magnet Brains एकमात्र ऐसा प्लेटफॉर्म है जो आपको देता है 100% complete free education for CBSE English medium, Hindi medium and state boards. इसके अलावा आप हमारे नोट्स को डाउनलोड कर सकते हैं, इनकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में होती है, जाके चेक कर लीजिएगा। मेरे सारे रिकॉर्ड लेक्चर्स आपको मिलते हैं प्लेलिस्ट में, इसकी लिंक होती है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, चेक कर लेना। अब समझते हैं बात को कि सर हमारे पास इंफॉर्मेशन इनकम्प्लीट है, लेकिन फिर भी हमें बिजनेस की क्या निकालना है, प्रॉफिट या लॉस डिटरमाइन करना है। तो याद है प्रीवियस वीडियो में क्या बताया था मैं कि सर हम यहां पे नेट वर्थ मेथड यूज करते हैं। क्या होती है सर नेट वर्थ मेथड या स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स? सर इसमें हम निकालते हैं net worth of the business, closing पे और ओपनिंग पे। क्लोजिंग माइनस ओपनिंग का डिफरेंस प्रॉफिट है लॉस होता है। बात क्लियर है ना जी? बस इसी तरह से मान लीजिए आपके पास आज आपने बिजनेस स्टार्ट किया, आपके पास दस हजार रुपए जेब में है, एक साल बाद आपके जेब में बीस हजार रुपए हैं, बताओ कितना प्रॉफिट अर्न किया? ट्वेंटी थाउजेंड का। बस इतनी सी मेथड है, statement of profit and loss account बना, अकाउंट नहीं, statement of profit and loss बना के हम इसको कैलकुलेट करते हैं। कई बार हमारे पास ओपनिंग कैपिटल नहीं होती, क्लोजिंग कैपिटल नहीं होती, उसके लिए हम निकालते हैं, बनाते हैं statement of affairs. It is just like a balance sheet but not a balance sheet. उससे डिफरेंस जो आएगा, बैलेंस फिगर जो आएगा, that is known as opening capital या क्लोजिंग कैपिटल। ठीक है, इतनी बेसिक अंडरस्टैंडिंग है, आराम से निकल जाएगा, आराम से। तो मैं सीधा क्वेश्चन स्टार्ट करता हूं। क्वेश्चन जब हम करते हैं तो हमारी क्लैरिटी और बढ़ जाती है। मेरे साथ करना, पेन कॉपी उठा लेना, क्वेश्चन जब करोगे, लिखते हैं ना तो पांचों सेंसेस काम करते हैं। लिखना स्टार्ट करो प्लीज। आ जाइए, आ जाइए। Vijay maintains books on single entry system. He gives you following information. Capital on 1st April 22. ठीक, 1st April 22 को हमारे पास क्या है? कैपिटल है 30,400। कैपिटल ऑन 31st मार्च 23, 33,800। ये तो हो गई सर क्लोजिंग कैपिटल और ये हो गई सर ओपनिंग कैपिटल। इन दोनों के डिफरेंस को बोल दूं क्या प्रॉफिट? नहीं, क्योंकि ड्राइंग्स और एडिशनल कैपिटल भी है, एडजस्टमेंट करना पड़ेगा। Drawings made during the period April to March 9,600। Capital introduce on 1st August 22 was 4,000। Calculate the profit earned और लॉस इनकर्ड। कैलकुलेट कर लेते हैं सर, आसानी से कर लेंगे।
बात समझ में आ गई? Statement of profit and loss का फॉर्मेट याद है क्या? नहीं है तो एक बात समझ लो ना सर, मैं कराते कराते समझाता हूं। एक बहुत छोटा सा फॉर्मेट होता है sir, statement of profit and loss. Statement बना के कैलकुलेट करते हैं सर, इतने में काम हो जाएगा आराम से। ये हो गया सर आपका अमाउंट का कॉलम और ये हो गया सर जी आपका पर्टिकुलर्स का कॉलम। ठीक, इतनी बड़े की आवश्यकता नहीं है, ठीक है, लेकिन बना लो। ये पर्टिकुलर्स का कॉलम होगा सर और ये अमाउंट का कॉलम होगा, दैट्स इट। इसका नाम लिख देना ऊपर स्टेटमेंट, इसका नाम लिख देना sir statement of profit and loss, profit and loss. सबसे ऊपर क्या लिखते हैं हम? क्लोजिंग कैपिटल, क्लोजिंग कैपिटल, इसमें ही एडजस्टमेंट करना है, ठीक। In this question closing capital was 33,800, 33,800, ठीक। अब उस आइटम को ऐड कर दीजिए जिससे आपकी कैपिटल कम हुई है। किससे कम हुई होगी सर? ड्राइंग्स किया होगा तो कैपिटल कम हुई है सर, तो ड्राइंग्स को ऐड कर दीजिए during the year. Drawings during the year 9600। ये क्यों ऐड कर रहे हैं? क्योंकि इसका ना आपकी कैपिटल कम हुई है सर। माइनस कर दीजिए सर उस आइटम को जिससे आपकी कैपिटल बढ़ी थी, क्योंकि कैपिटल बढ़ी हुई है, ठीक। तो क्या माइनस करना है sir? Additional capital introduced 4000, additional capital 4000 sir minus कर देंगे। तो I am just using negative, मतलब ब्रैकेट्स, खत्म। अब और क्या माइनस कर दीजिए सर? ओपनिंग कैपिटल भी माइनस कर दीजिए, ओपनिंग कैपिटल भी माइनस कर दीजिए सर। कितने रुपए थी sir opening capital? 30,400, 30,400 sir. अब आप देख लीजिए पॉजिटिव फिगर है तो प्रॉफिट है, नेगेटिव फिगर है तो लॉस। चलो सर करके देख लो, ये दोनों को प्लस किया कितना हो गया सर? 0 0 4 3 4, 43,400, 43,400 में से माइनस करना है 34,400, तो 0 0 0, 13 माइनस 4 इज 9, 9,000 रुपीज का क्या हो गया प्रॉफिट, पॉजिटिव फिगर आया। तो ये हो गया profit during the, during the year.
प्रॉफिट हमने कैलकुलेट कर लिया, नाइन थाउजेंड रुपीज का प्रॉफिट जो है वो इन्होंने ड्यूरिंग द ईयर अर्न किया होगा। तभी तो देखो इनकी ओपनिंग कैपिटल थर्टी थाउजेंड फोर हंड्रेड थी। अब इसको उल्टा समझना, ओपनिंग कैपिटल यानी कि ऐसे समझो कि बिजनेस स्टार्ट किया जब हमने तीस हजार चार सौ रुपए लगाए और उसके बाद हमने चार हजार रुपए और लगाए, तो टोटल कितने रुपए लगा दिए आपने बिजनेस में? Thirty thousand plus four hundred, four thousand, thirty four thousand four hundred rupees total business में इन्वेस्ट हुए, ये दोनों को मिला के। ठीक, अभी आपकी कैपिटल कितनी है? थर्टी थ्री थाउजेंड एट हंड्रेड की कैपिटल अभी भी है और नौ हजार छह सौ रुपए आपने बिजनेस में से निकाल दिए, तो प्रॉफिट हुआ होगा तभी तो अभी जितना लगाया उतना बचा भी हुआ है और उसमें से पैसे भी निकाल दिए। ये इसका एक्सप्लेनेशन हुआ। बात समझ में आ गई ना, क्लियर? बस इस फॉर्मेट को याद भी कर सकते हो, अंडरस्टैंड भी कर सकते हो, दोनों में से कुछ भी कर लीजिए। ये हमारे क्वेश्चन नंबर वन का सॉल्यूशन था। स्क्रीनशॉट कैप्चर करेंगे, मैं नेक्स्ट क्वेश्चन लेके आता हूं आपके लिए। डन, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लेके आते हैं सर। ये था question number one, easy sir. Question number two, Gurman who keeps his books on single entry system informs that his capital on 31st March 23 is rupees one lakh eighty-seven thousand. तो देखो मार्च थर्टी फर्स्ट मतलब मैं इसको बोल सकता हूं closing capital, and his capital on first April 22 was one lakh ninety thousand. ये हो गई sir opening capital. He further informs that during the year he withdraw for his household purposes 84,200 rupees निकाल दिए, निकाल दिए तो प्लस कर देना sir. He once sold his investment of 20,000 at 2% premium. ठीक बात है जी, ये तो पर्सनल ट्रांजैक्शन, हम क्या करेंगे? And invested the proceeds in the business. अब डायरेक्टली नहीं लिखा आपको कि उसने एडिशनल कैपिटल लगाया है, क्या बोला कि बीस हजार का इन्वेस्टमेंट दो रुपए के प्रॉफिट पे बेचा, दो परसेंट के प्रॉफिट पे बेचा, यानी कि फोर हंड्रेड रुपीज के प्रॉफिट प्लस ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज का इन्वेस्टमेंट वैल्यू, ट्वेंटी थाउजेंड फोर हंड्रेड में इन्वेस्टमेंट बेचा और इसको उसने कर दिया बिजनेस में इन्वेस्ट। तो क्या मैं इसको बोल सकता हूं additional capital introduce during the year? देखो डायरेक्टली नहीं बोला क्वेश्चन, घुमा के बोला, इनडायरेक्टली बोला, उसको मालूम नहीं था ये। Prepare a statement of profit and loss बना ली, एडिशनल कैपिटल आ गया, ड्रॉइंग्स है, ओपनिंग कैपिटल, क्लोजिंग कैपिटल, बना ले फॉर्मेट, आ जाओ <coughs> सॉरी बना लेते हैं sir. Again required a very slight format, मतलब बहुत बेसिक फॉर्मेट है ये, और बेसिक इंफॉर्मेशन यहाँ पे हम रिकॉर्ड करते हैं। ऊपर लिख दीजिए statement of profit and loss, क्या लिखना है आपको?
Statement of profit and loss, particulars amount, closing capital, closing capital amounting to one lakh eighty seven thousand, one lakh eighty seven thousand का ओपनिंग कैपिटल था। ऐड करेंगे sir drawings during the year को, ऐड करेंगे ड्राइंग्स ड्यूरिंग द ईयर। कितनी ड्राइंग्स है सर? 84,200 की ड्राइंग्स है, तो एक अमाउंट आ जाएगा आपके पास यहाँ पे। अब इसमें लेस करेंगे आप additional capital introduced, additional capital introduced और लेस करेंगे ओपनिंग कैपिटल। एडिशनल कैपिटल मैंने बनाया था 20,400 रुपए, नेगेटिव फिगर ब्रैकेट के अंदर sir, inside the break brackets. Opening capital was one lakh ninety two thousand, one lakh ninety two thousand, ये एक फिगर आएगा, ठीक। इसमें से ये माइनस कर देंगे, ठीक है। आ जाओ, ये दोनों कितने हो गए सर? 0 0 2 11 7 271 200। और ये दोनों का फिगर बनेगा सर, इसको ए बोल दो, इसको बी बोल दो फॉर क्लैरिटी के लिए, 0 0 4, ठीक। फिर आएगा सर 2, फिर आएगा 1, फिर आएगा 2, 2 1 2 400। अब ए माइनस बी आ जाएगा आपका प्रॉफिट, ए माइनस बी, तो सर 0 फिर 0, 12 minus 4 is 8, 10 minus 2 is 8, 6 minus, uh, sorry, 6 minus 1 is 5, 5, 2 minus 2 is 0. 58,800 profit made during the year. Profit made during the year is 58,800. आप करेंगे जल्दी से एक स्क्रीनशॉट कैप्चर, एक स्क्रीनशॉट कैप्चर कर लीजिए, तो फिर मैं लेके आऊंगा नेक्स्ट क्वेश्चन फॉर यू। फिर मैं आपके लेके आऊंगा एक क्वेश्चन आपके लिए।
ठीक है। हाँ, इसमें एक लाइन ऐसा लिख लेना, for the year ended 31 March, है ना, फॉर द ईयर होता है क्योंकि स्टेटमेंट है, for the year ended on 31 March 23। Done. आ जाइए, अभी तक दो क्वेश्चन सर हमने कर लिए। Moving towards question number 3 and last question of the day. Question को पढ़िए ध्यान से जरा, इस क्वेश्चन में कुछ इंफॉर्मेशन डिफरेंट होगी सर। हाँ जी, आ जाइए। Sunil started a firm on 1 April 22 with a capital of 10,000, मतलब कि ओपनिंग कैपिटल इज 10,000। स्टार्ट ही किया है तो ओपनिंग कैपिटल 10,000 चाहिए तो लिख लो opening capital. On 1 July 2022 borrowed from his wife a sum of rupees 4,000 at the rate 9% per annum, interest not yet paid. तो भैया 4,000 रुपए का और उसने ले लिया लोन, और रेट ऑफ इंटरेस्ट 9% है, इंटरेस्ट देना पड़ेगा, और 1 जुलाई, अब ध्यान रखना इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है ये। ये याद है फाइनल अकाउंट में हिडन एडजस्टमेंट होता है, जब ऐसी बात होती है तो एडजस्टमेंट करना पड़ेगा for the interest. For business and also introduce further capital of rupees 1500. On 31st March twenty, 2023, his position was cash 600, stock 9400, debtors 7000 and creditors 6000. Ascertain his profit or loss taking into account 2000 for his drawing during the year. 2000 रुपए की ड्राइंग्स भी है। अब क्वेश्चन समझ में नहीं आ रहा कहीं से भी, क्वेश्चन ही समझ में नहीं आ रहा कि क्या करें सर इतनी इंफॉर्मेशन का, लेकिन आपको स्टिक करना to your rules. Sir closing plus drawings minus additional capital minus opening capital is equals to profit और लॉस। बस अब क्वेश्चन अराइज ये होता है कि सर सारी इंफॉर्मेशन है लेकिन क्लोजिंग कैपिटल कहीं नहीं है। अब बनेगा working note for closing capital. कैसे निकालेंगे? स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स बना के निकालेंगे। कैसे निकालेंगे? स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स बना के निकालेंगे। लेकिन मैं क्या बोलता हूं, पहले जो इंफॉर्मेशन है, जो मुझे बनाना है statement of profit and loss, उसको बना लीजिए आप, है ना, फिर बनाते हैं हम वो स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स। जितनी इंफॉर्मेशन है उतनी तो डाल लूं मैं, फॉर्मेट तो बना लूं कम से कम। ये हो गया मेरा क्या, statement, statement of profit and loss for the year ended, for the year ended 31 March 23। ठीक, क्या बोलता है फॉर्मेट सर? सर फॉर्मेट बोलता है closing capital plus drawings minus additional capital, minus कर दो एडिशनल कैपिटल, माइनस कर दो ओपनिंग कैपिटल, माइनस कर दो सर ओपनिंग कैपिटल, राइट। तो जो भी आएगा आपका जाएगा प्रॉफिट एंड लॉस आ जाएगा, ठीक है। तो अब मेरे पास इसमें से कौन कौन से फिगर है वो लिख देता हूं मैं। सबसे ऊपर मेरे पास ओपनिंग कैपिटल है 10,000 की, तो ये लिख देता हूं नेगेटिव फिगर क्योंकि इसको मुझे माइनस करना है, राइट। फिर मेरे पास क्या है, फर्दर कैपिटल है 1500 rupees, additional capital introduce, 1500 rupees additional capital introduce. फिर मेरे पास है सर ड्राइंग्स 2000, ड्राइंग्स 2000 सर ये प्लस हो जाएगी। अब मेरे पास क्या नहीं है, क्लोजिंग कैपिटल, बना दो वर्किंग नोट नंबर 1 और you can refer to statement of affairs. अब बनेगा यहां पे statement of affairs. It is nothing but a just like a balance sheet but not a balance sheet. Yes, it is just like a balance sheet but not a balance sheet. आई बात समझ में? चलो सर ये बन गया मेरा बैलेंस शीट का फॉर्मेट। फॉर्मेट भी सेम है सर, हाँ जी, बस नाम क्या है इसका, statement of affairs, statement of affairs as on 31st March 23, क्योंकि क्लोजिंग कैपिटल चाहिए, assets amount, sorry liabilities amount, assets amount. जो जो इंफॉर्मेशन है एसेट की एसेट में, लाइबिलिटी की लाइबिलिटी में डालते जाइए। आ जाओ तो सर देखो, छोड़ दो। अब सबसे पहला आइटम क्या है आपके पास, लोन आया, ठीक है। तो क्या लिखेंगे, मिसेस सुनील है ना, वाइफ से लिया, मिसेस सुनील्स लोन 4000 का लिया है सर। अब इसमें ऐड क्या होगा, इंटरेस्ट का एडजस्टमेंट करना पड़ेगा। कैसे होगा सर इंटरेस्ट, 4000 इंटू 9% का रेट है ना, हाँ जी 9% का रेट है। और कब लिया था, फर्स्ट जुलाई को लिया था। इंटरेस्ट कब तक देना, मार्च तक देना है, तो जुलाई से मार्च 9 मंथ्स हो जाएंगे सर जी। तो कर दीजिए अगेन नाइन बाय ट्वेल्व, नाइन बाय ट्वेल्व, तो कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा sir nine into four, double zero से पहले डबल जीरो कैंसिल कर दो इधर, और ये हो गया nine into four is thirty six, three thousand six hundred, तो ये हो जाएगा टू हंड्रेड एंड सेवेंटी रुपीज़ का इंटरेस्ट हो गया सर, आउटस्टैंडिंग है सर, देना पड़ेगा, लाइबिलिटी हो गई। नेक्स्ट और कुछ आइटम आया उधर से? नहीं आया सर। ड्राइंग्स वगैरह, एडिशनल कैपिटल वगैरह कैपिटल में एडजस्ट होती है सर, उसको छोड़ दो, वो तो बैलेंस फिगर निकालेंगे। अब कैश सिक्स हंड्रेड कहां जाएगा सर? इधर जाता है asset side, cash six hundred. Balance sheet नहीं इसलिए फॉर्मेट में नहीं रखता हूं, जैसे आइटम आएगा लिख दूंगा। Stock debtors, stock debtors, stock nine thousand four hundred, nine thousand four hundred, debtors seven thousand, हम्म, और क्रेडिटर्स सिक्स थाउजेंड, और क्रेडिटर्स सिक्स थाउजेंड। कुछ और है क्या? नहीं सर, सारे आइटम रिकॉर्ड कर लिए। अब कर लो टोटल, टोटल मैच करना चाहिए, नहीं करेगा तो बैलेंस फिगर आएगा। बैलेंस फिगर क्या आएगा आपका? कैपिटल निकालेंगे सर, बैलेंस फिगर, तो कैपिटल इधर आएगा, यही साइड बड़ी लग रही होगी, करो प्लस जीरो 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 और सेवनटीन थाउजेंड हो गया। इधर भी सेवनटीन थाउजेंड करना है सर, लेकिन मैच नहीं कर रहा होगा जी। कितना हो रहा है? छः चार दस हजार दो सौ सत्तर, यानी कि जीरो, टेन माइनस सेवन यानी कि थ्री, नाइन माइनस टू यानी कि सेवन, और अब बचा आपके पास क्या? सिक्स जीरो सिक्स। ये आ गया आपका कैपिटल बैलेंस फिगर सिक्स सेवन थ्री जीरो आपका क्या रहा होगा? Opening capital, sorry closing capital six seven three zero. ये तो लॉस वॉस आ रहा है कुछ यार, आ सकता भाई, कोई बात नहीं, कर लीजिए सर। तो ये हो रहा है सर इलेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड माइनस का फिगर, और ये हो रहा है sir six plus two is eight thousand seven hundred and thirty, zero seven, अब उधर बचा four fourteen seven, ten minus eight is two, ये आ रहा है नेगेटिव फिगर टू सेवन सेवन जीरो का आपने क्या इनकर किया है? Loss incurred कितना लॉस इनकर्ड किया भैया? 2770 का लॉस इनकर्ड किया है ड्यूरिंग द ईयर आपने। 2770 का ड्यूरिंग द ईयर में आपने लॉस इनकर किया हुआ है, राइट। आई बात समझ में बेटा? कैप्चर कर लो स्क्रीनशॉट जल्दी से। ये statement of profit and loss है और फिर स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स। बस ये दो चीजें आपको बनानी है Accounts From Incomplete Records में, बस दो चीजें बनानी है आपको, बस ये Accounts From Incomplete Records में। और ये रहा आपका statement of affairs, statement of affairs. बात समझ में आ गई क्या? डन। इसी तरह के वीडियोस को देखने के लिए आप जुड़े रहिए मेरे साथ और Magnet Brains के साथ। कंप्लीट करेंगे इस चैप्टर को, आसानी से कंप्लीट करेंगे। एक एक क्वेश्चन आपके लिए मैं कराऊंगा, बिल्कुल भी लोड नहीं लेने का। सारे रिकॉर्डेड लेक्चर्स प्लेलिस्ट में मिल जाते हैं, जाके चेक कर ले, कर लेना, ठीक है। Magnet Brains एक मात्र ऐसा प्लेटफॉर्म है जो देता है आपको 100% complete free education, quality education for your CBSE English medium, Hindi medium, UP board, Bihar board और एमपी बोर्ड। इसके अलावा आप देख सकते हैं हमारे वीडियोस स्पोकन इंग्लिश, सीयूईटी, एनटीएसई और ओलंपियाड पर। ये सब आपको मिलता है निःशुल्क। साथ ही आप कर सकते हैं हमारे नोट्स को डाउनलोड, इनकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में होती है, जाके चेक कर लीजिए। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करना और शेयर करना ना भूलें। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, लेके आऊंगा कुछ और इंटरेस्टिंग क्वेश्चन। जब तक रखिए अपना बहुत सारा ख्याल, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और अपनी स्टडीज को एंजॉय करना ना भूलें। Once again thank you so much guys for watching.